कानों पर लोगों की मुलाकात की हैं, प्राथमिक आरोग्य केंद्र में जो सघरवाय माताएं थी, उनकी मुलाकात की है, किसानों की मुलाकात की है, और बचाव कार्य में लगे NDRF, SDRF के जवानों से भी बाच्चित करी हैं। अंत में आज यहाँ पर लिष्टिक कलेक्टर कच की ओफिस में गुजरा सरकार के सभी मंत्रीगण, विधायक, सांसर, गुजरा सरकार के सभी अधिकारी और भारत सरकार की सभी एजंसिया और अधिकारियों के साथ, हैब्रीड मोड में एक मिटिंग भी हूल है, जिसमें रिव्यू किये अगया है। विपॉर जोई का जब समाचार आया, छे तारीक को, तब बहुत सारी आसंका है सब के मन में थी। मगर मैं बहुत संतोस के साथ आज की रिव्यू मीटिंग के साथ कह सकता हूँ, कि मान्य प्रधान मंत्री जी से लेकर, गुजरात के मुख्य मंत्री जी से लेकर, गाउं के पटवारी तक और सभी चुने हुवे जनप्रति ने दी अनेक स्वम्सेवी संस्थाएं, और सभी संकट ग्रस्त इलाके की जनता की सहयोग से कम से कम नुक्सान में, आज इस साइकलोन का स्थामना करने में हम सफल होगे हैं। इस यात्रा में मान्य प्रदान मंत्री जीने एक रीवियू भारत सरकार की सभी एजन्सियों का रखा उसी दिन, वीडियो कॉंफरन्स पर गुजरात के मान्य मुख्य मंत्री और सभी अधिकारी गण भी उसमें उपस्तित रहें। फिर भारत सरकार के मंत्री मंदल सचीव, गुरू सचीव, मेरे स्तर पर और मुख्य मंद्री जी के स्तर पर अनेक बार तंत्र को एलर्ट करने के लिए अलग-अलग मिटिंग, वीडियो कॉंफरन्स और सुचनाओं का आदान प्रदान हुआ। ये सब मिलाकर सजक्ता के साथ जनता का सयोग लेते हुए, सारे स्वयम से भी संस्थाओं का सयोग लेते हुए, बहुत सफलता से हम बहार निकले। ये तो 140 किलोमिटर पर अवर की स्पीर के साथ साइक्लोन जब लेंड करता है और उसके तिसरे दिन साम को इसका रिव्यू करते हैं, तब मालूम पड़ता है कि एक भी व्यक्ति की जान इस साइक्लोन में नहीं गई है, तो काम करने का संतोस भी होता है और काम करने का अनन भ होता है, मैं गुजरात सरकार के मुख्यमंतरी और गुजरात सरकार की पूरी टीम को मुख्य सचीव जी से लेकर गाओं के तैसिल के पटवारी और तैसिल पंचायत के लोगों तक बहुत बहुत बधाई और साधुवाद देना चाहता हूं कि इतने बड़े संकट में से कम स के साथ गुजरात की जनता को बहार निकाला गया है एक प्रकार से क्लासिक एक्जांपल है ट्रीम वर्क का भारत सरकार की सारी एजन्सिया गुजरात सरकार की सारी एजन्सिया मुख्यमंतरी जी से लेकर नीचे तक सारे विदायक सांसत और सभी राधनीतिक दल और एंजिय सबने मिलकर समय पर मिली हुई सुचना का उप्योग जान माल को बचाने के लिए कैसे हो सकता है इसका एक क्लासिक एक्जम्पल आज गुजरा सरकार ने सेट किया है गुजरा सरकार ने हर तैसिल में राजे सरकार का एक मंत्री, विदायत तो थे ही, सांसत, क्यांगर सरकार के एक मंत्री हर जिले में प्रभारी सचिव, हर तैसिल में सचिवाले में बैठने वाले सिनियर ओफिसर और सारे विभागों को एक्टिवेट करते हुए NDMA के साइक्लोन की पूरी की पूरी गाइडलाइन को लेटर एंड स्क्रीट में जमिन पर उतारने का काम किया है और उसी का नतीजा है कि एक भी जानानी नहीं हुए है सिर्फ 47 लोग इंजर्ड हुए है उसमें भी एक भी इंजर्ड ऐसी नहीं है जिसमें पर्मेनेंट अपंगता आये या सीरियस प्रकार की इंजर्ड हो और पसुओं को मृत्यू भी अब तक सिर्फ 234 रेकोर्ड पर आई है इतनी बड़ी कोश्ट लाइन जुनागर कच्छ जामनगर पूर्बंदर दिव भूमी द्वार का गीर सोमनाथ मोर्भी और राचकोट इतने जिलों के व्याद रखने वाले इस सैक्लोन में से इतने कम नुकसान के साथ बाहर निकलना साच अर्थ में गुजराश सरकार इसके लिए अभीनंदन की अथिकारी है देश के सन्मानिय प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जब से साइक्लोन का समारचार मिला पहरे दिशा गुजराकी और नहीं थी फिर भी पूरे तंत्र को सचेत करने और सारी व्योस्ताव को चूस दुरूस्त रखने तक रात को एक-एक बजे तक स्वयम निग्रानी लखी कई बार गुरू मंत्राले को अने को बार राज्यसरकार को स्वयम बात करकर हर छोटी-छोटी चीज का ध्यान रखने का जो सूचना दिया इसका ही नतिजा है कि आज हम बहुत कम नुक्सान में बार है कई बार मेडिया में चला इतने गाओं में बत्ती गूल वगेरा में थोड़ी स्पष्ठता करना चाहता हूं कि एंडिये में का प्रोटोकल है कि जहां पचास किलोमीटर से ज्यादा गती पर हवाएं चलती हो वहां एस्ट्री लाइनों को बंद किया जाता है इसके तहट 3400 गाओं में बिजली रोकी गई थी उसमें से 1600 गाओं में बिजली रिश्टोर कर दी गई है और मुझे विश्वास दिलाया है तंत्र ने कि 20 तारिक की सामको 6 बज़े तक सभी के सभी गाओं में बिजली रिश्टोर कर दी जाएगी मैं मानता हूं इस से ज़्यादा जल्दी से बिजली का रिश्टोरेशन हो नहीं सकता लगबग लगबग 1206 सगर्बा बेहने चिनहीद करकर उनको सुरक्षित अस्पतालों में पहुँचा आया गया उसमें से एक अस्पताल का आद मैं विजिट करकर आया हूं और साइकलोन के दिन ही एक ननी सी बिटिया ने जन्म लिया है उसको मैं मिलकर भी आया हूं इनकी माता को भी मिलकर आया हूं सारी सगर्वा बेहनों ने संतोष वक किया है इनके खाने पीने से लेकर मेडिकल चेक अप तक की सारी विवस्ताय धंसे हुई है और ये तीम दिन के अंदर 707 सफल प्रसूती वही पर अस्पतालों में की गई ये बहुत बड़ी उपलब्दी है समवेदना के साथ ये बेहनों को समाल कर अस्पताल में पहुचाना और उनकी प्रसूती की चिंता करना कुल एक लाख आठ हजार दोसो आठ जितने सिविलियंस को सलामत जगे पे ले जाने की करेवाई हुई है एक लाख आठ हजार दोसो आठ ये आकड़ा सुनकर मुझे भी बहुत अश्चरे इसलिए हुआ क्योंकि गुजरात में जल्दी से कोई अपना घर छोड़कर जाना नहीं चाहता यहां की एक प्रकृती होती है अगर गुजरात सरकार ने और चुने हुए प्रतिमिद्यों ने साथ में रहकर सब को सलामत जगे पे पहुँचाए इसी का कारण है कि आज एक भी जानारी नहीं होगे कुल मिला कर 73,000 जितने पशुओं को सलामत जगे पर पहुँचाने का काम किया हवा के तेज जोंकों से और थपेडों से व्रुक्स उखड कर निकल न जाए इसलिए 3,27,890 भुक्षों का समय पर प्रुनिंग कर दिया गया जिससे टेहनिया और पत्ते कम होने के कारण हवा इसको जमिन से उखाड नहीं सकी और इसके कारण इतने बड़े साइकलोन के बाद भी कम से कम भुक्षों को नुक्साम हुआ है लगबग 4,317 सभी जिलों से मिला कर होर्डिंग को समय पर हटाया गया कई सारे साइकलोन में एक्स्पिरियंस में आता था जब होर्डिंग पवन के थपडे हवा के थपडे जोर से आते हैं तब होर्डिंग उखड कर बहुत सारे लोगों की जान लेने का कारण बनते थे। परंतु 4,317 होर्डिंग को सफलता के पूर्वक उनके स्ट्रक्चर के साथ उतारने की कारेवाई समय बद्ध तरीके से हुई लगबग 21,585 बोट्स जो समंदर में थी उसमें से एक भी बोट्स समंदर में नहीं रही और एक लाग से ज्यादा मचवारों को किनारे पर समझ पर लाकर उनकी जान बचाने का काम भारत सरकार और गुजरा सरकार की एजन्सियां ने किया है इस पूरी एक्सेसाइज में, NDRF की 19 टी में, SDRF की 13 टी में और रिजव दो बटालियन इस सब ने मौके पर अपनी जान जोखिम में डाल कर काम किया है आर्मी, नेवी, एरफोर्स, कोशगार्ड, बीएसेप, स्टेट रिजव पुलिस, स्टेट की पुलिस इस सभी लोगों ने मिलकर, टी में तैयार करकर, NDRF, SDRF के साथ, कंदे से कंदा मिला कर काम किया है मौबाइल टावर, जो क्षति ग्रस्त है, जहां बीजली की आपूर्ती नहीं है, वहां डीजी सेट लगाए गये है सारे अस्पता लोग जहां बीजली अभी तक रिवाइब नहीं हुई है, वहां पर भी डीजी सेट लगाए गये है और लगबग लगबग कॉम्मिनिकेशन की व्यवस्ता कम्प्लीटली रिश्टोर हो चुकी है, ऐसा संतोष के साथ हम कह सकते हैं बीजली की सप्लाई पुनप्रस्ताफित करने के लिए 1133 टीमे अब तक काम में लग चुकी है और इनके साथ 400 टीमें कल से और जूड़ी जायागी कल पूर्जे जो बीजली सप्लाई को अभिरत रुप से चलाने के लिए जरूरी थे उसका पहले से ही यहां स्टॉक कर लिया गया था एडवांस में जिससे बीजली का रिश्टोरेशन बहुत जल्दी से हो रहा है यहां का स्थानिय चियत्तर सो लोगों का स्टाफ भी बहुत मुस्तेदी के साथ इस काम पर लगा है मित्रो आप जानते हैं मिठा के अगर मिठा के मतलब नमक के प्लांट यहां पर धेर सारे हैं गुजराती में कव तो मिठु बनावना कितला है अगर यह भायू बहुत सारे धेर सारे मर्दूर यहां पर वो प्लांटों पर थे उनको भी सफलता के साथ बहार लाने का काम किया गया है और मैं मानता हूँ कि समगरता से राज्य सरकार और केंदर सरकार दोनों ने मिलकर सफलता के साथ बिपोर जोय का सामना किया है एक भी मानव मृत्यू नहीं होना यह तंत्र की सफलता है ऐसा मैं निश्चित रूप से मानता हूँ कम से कम इंजड कम से कम पसुओं की मृत्यू और कम से कम पैड और व्रुक्सों का उखड़ना यह हमारे लिए एक नजीर बनी है कि समय पर की सुचना को कि इस प्रकार से साथदानी के साथ इंप्लिमेंट करे तो बड़े से बड़ी होना रत से बचाया जा सकता है पर NDA मेंने जो गाइडलाइन साइकलोन के लिए बनाई थी वो गाइडलाइन की मैं अपी रिव्यू करकर ही आ रहा हूँ इसलिए आपको कह सकता हूँ कि सत्प्रतिसप गाइडलाइन का इंप्लिमेंटेंशन गुजराज सरकार ने जमिन पर किया है एक गुजराज सरकार की बहुत बड़ी उपलग्दी है मान्यप्रदानमंत्री जी गुजराज से ही है हर बार साइकलोन आता है उसी तरह मान्यप्रदानमंत्री जी ने बड़ी सम्वेदना के साथ इसकी चिंता करी है गुरुविभाग को भी सचेत किया राजे सरकार को भी सचेत किया और हर छोटी छोटी चीज का चिंता करते हुए हम सब को काम करने की फ्रेणा दी है और एक कुल मिला कर गुजराज के मुख्यमंत्री बुपेंद्र भाई के नेत्रूतों में एक अच्छे टीमवर्क के कारण आज एक बहुत बड़ी हुम्यारत बहुत बड़ा सैकलोन कम से कम नुक्सान में हम पार करे हैं और मैं इतने सालों से सारवजनिक जीवन में हूँ लगब 40 सालों से पहले कारे करता है इनाते और 30 साल से चुने हुए प्रती इनाते कई जगह में गया हूँ पहली बार ऐसा हुआ है कि जाने के बाद कोई कम्प्लेंट के बगर हस्ते हुए चेहरे दिखने मिले हैं वो बहुत संतोस की बात है इवन जो किसान जिनकी वाडिया उखड गई वो भी कहते थे किसा व्यक्ति बच गए है वाड़ी तो फिर से बन जाएगी आप सहायता करो होगे ही इस रद्धा के साथ सब ने इस काम के प्रति अपना संतोस और प्रसंदत्य अब्यप्त की है दन्यवाद आप लोगों को कुछ पूछना है दो जब पूछ सबसे पहला हमारा प्राइवर्टी है जो विस्तापित हुए है उनको अपने घर में डिस्टोर करें सहायता का पैकेज का एक पेटन बना हुआ है इसके आधार पर गुजरा सरकार पैकेज बनाएगी और इसकी बोचना करेगी अभी बीजली का रिस्टोरेशन पीने के पानी की सप्लाई को सत प्रतिसत चालू को ना वो तो आज भी चालू है और जो विस्तापित नागरीक है उनको अपने घर में सलामत तरीके से पहुंचाना है यह हमारी प्राविटी अज ही रिव्यू में तैय हुआ है कि होटी कल्चर डिपार्टमेंट के यहां जितने होटी कल्चर है अनार है खारेक है आम के पैड पर आए जाएगा और आने वाले तीन मैंनों के मौसम में को ध्यान में रखकर कितना कम से कम नुक्सान किया जा सकता है उसको फिर से कैसे पुनरजीवित किया सकता है यह भी करेंगे और इसके साथ जिनका नुक्सान हुआ है स्वाभावी कुरूप से रियाबिटेंट पैक इसकी भी चिंता की जाएगी सर्वे की टीमें आएगी जो सर्वे करकर यहां पर गुज्रा सरकार की टीमों के साथ सर्वे करकर करेंगी इसमें रूल्स एंड रेगूलेशन बड़े ताय हैं वी तायोग ने सारे नौंस कॉंक्रिट जैसे बना लिए जिसको एक हिंच को इधर से उधर नहीं कर सकता है इस हिसाब से बारत सरकार काम करेंगी तो बहुत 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 की जाने गई है उरिश्या सरकाने भी बहुत अच्छा पर्फॉम किया है बंगाल सरकाने भी अच्छा पर्फॉम किया है यह मोदी जी यहां से गुजराज से देश के प्रदान मंत्री बने और यहां भुकम के बाद यहां मुख्यमंत्री बने जी तो आपदाओं के लिए उनका समवेदन स द्रश्ट्री कौन था इसके कारण इन नौ साल में आपदा प्रबंदन के क्षित्र में गुजराज सरका ने राज्यों को साथ में रखकर एक बहुत बड़ी ताकत देश के अंदर खड़ी की है एंडिये में बना एंडिये में पॉलिशी डिसिसन लेता है न्डी आरेप बना एंडी आराप के साथ एस्डी आरेप की रचना हुई और सेंट्रल परामिलिटरी पुर्सीस और स्टेट रिजोब पुलिस इस सब में धेर सारे लुगों को ट्रें करने का काम हुआ है बड़ी तयार हुई है जो किसी भी परकार की आपना के सामने लडने के लिए लडने के लिए नहीं को साधन रुक्षाज़ दोनों दिये गए हैं इसी का नतीजह है और मगर को ऐसके लिए आपसर्कार अभीनंदन की अधिकारी है सब्सक्राइब निश्चीत रुप से इसका भी सर्वे होगा जिमावर्थी लाका है वोडर का वही बाकी लोगों को जरा कुछ ने दूए सब्सक्राइब निश्चीत रुप सब्सक्राइब कर राज्य सरकार चिंता करकर पुछी समय में इसको घोसित बरेगी अभी प्राच्चमीक सर्वे हुआ नहीं अबी टीमवर्थ का नतीजा है के अंज्चे सरकार और राज्य सरकार की टीमें और गुजरात के मुख्यमंत्री जी के नेत्रूतों में पूरी राज्य सरकार की मस्तनरी ने टीम बनकर बहुत अच्छे से परफॉंग किया इसी का यह अच्छा नतीजा है झाल